Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, मेरे पास एक टेक्नो का डिवाइस आया हुआ है जो कि इसका मॉडल है स्पार्क गो 2022। तो इस डिवाइस में एफ आर पी लॉक लगा हुआ है। तो आज के इस वीडियो में इसे कैसे बाईपास करना है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। पर हाँ दोस्तों, आपको कहीं पर भी वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर स्किप करते हैं तो शायद आपके लिए ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। यानी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले अपने इस डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट कर दीजिएगा। कनेक्ट करने के बाद ये जो माइक वगैरह जो ऑप्शन है ये वर्क नहीं करेगा, ठीक है, और ना ही इसमें टॉक बैक वर्क करने वाला है। तो भाई इसे कैसे बाईपास करना है, मैं परेशान हो गया क्योंकि भाइयों इसमें टॉक बैक वगैरह जो है सो वर्क नहीं कर रहा है। तो फाइनल मैं कैसे किया हूँ, लेकिन आपको सबसे पहले अपने इस डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट कर देना है, ठीक है। ये सब तो खैर वर्क नहीं करेगा क्योंकि एंड्रॉयड एलेवन, एलेवन पे ये रन कर रहा और इसका जो सिक्योरिटी है एकदम लेटेस्ट है। तो आपको पता ही होगा कि एफ आर पी क्या है, यानी गूगल अकाउंट लॉक। तो फ़िलहाल मैं इसको किस तरीक़े से बाईपास करूँगा मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको अपने इस डिवाइस को वाईफाई से आपने कनेक्ट किया। कनेक्ट करने के बाद एकदम इस जगह पर आ जाना है, ठीक है, एकदम स्टार्टिंग में आ जाना है। एक सिम कार्ड लेना है जिसमें लॉक होना चाहिए, ठीक है। सिम कार्ड को आप लॉक करके इसके अंदर में लगा दीजिएगा, ठीक है, अपने इस डिवाइस में, लेकिन वाईफाई से कनेक्ट करके ध्यान दीजिएगा इस बात, बात को। उसके बाद आपको इमरजेंसी में क्लिक करना है। ये देखिए मैं जिस तरीके से कर रहा हूँ, इमरजेंसी में क्लिक करना है और यहाँ पर इमरजेंसी इन्फॉर्मेशन में क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए इस साइड में क्लिक करना है। उसके बाद ये लॉक आपसे आपका सिम का मांगेगा, ठीक है। तो आपने जो सिम में लॉक दिया है उस लॉक को इस जगह पर दे देना है, ओके कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ऐड कॉन्टैक्ट जो है दोस्तों इसमें क्लिक करना और यहाँ पर ये जो कॉन्टैक्ट है इसको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। इससे आपका देखिए यहाँ पर परमिशन आएगा, ठीक है। परमिशन में आपको क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पर देखिए सर्च में आपको क्लिक करना है। सर्च में क्लिक करने के बाद आपको अगर सिम निकालना है तो बाहर कर सकते हैं क्योंकि अभी फ़िलहाल सिम का काम हो चुका है ख़त्म। अब आपको ये जो सर्च है इसमें टाइप करना है सेटिंग, ओनली फॉर सेटिंग लिखना है, ठीक है। ये देखिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ सेटिंग। सेटिंग लिखने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना है और नीचे की तरफ आना है। ये देखिए सेटिंग, ठीक है। सिंपली आपको इसे ओपन कर देना है। ये देखिए ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसका मॉडल वगैरह भी आप देख सकते हैं। देखिए के जी फाइव है ये, Tecno K G five, Android eleven पे ये रन कर रहा है। तो खैर मॉडल आपने समझ गया है। उसके बाद सेटिंग में आने के बाद आपको करना क्या है, देखिए ऐप्स मैनेजमेंट जो है दोस्तों लिखा हुआ, इसमें आपको आना है और ऐप सेटिंग में आना है। ये देखिए ऐप सेटिंग, फिर थ्री डॉट में आपको क्लिक करना है, शो सिस्टम ऐप्स करना है। उसके बाद ये देखिए यहाँ पर एंड्रॉयड सेटअप है, सिंपली इससे आपको डिसेबल करना है। उसके बाद फॉर से स्टॉप कर देना है।
उसके बाद इसे भी चलिए हम लोग फॉस्ट स्टॉप कर देते हैं, एंड्रॉयड सेटअप जो है। उसके बाद नीचे की तरफ आना है, ध्यान दीजिएगा किस चीज़ों को मैंने डिसेबल किया और कैसे सेटिंग तक आया, ये सबको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा बैक आइए फिर से देखिए, कोई फेक वीडियो नहीं है, हंड्रेड परसेंट है दोस्तों, ठीक है। टेस्टेड वीडियो है मेरा, क्योंकि मैं इस तरीके से बाईपास कर रहा हूँ, आपको वीडियो में देखने को मिल रहा होगा, समझने को मिल रहा होगा। फिलहाल आपको यहाँ पर गूगल प्ले सर्विस है, इसे भी आपको डिसेबल करना, उसके बाद फॉर से स्टॉप करना है। उसके बाद एकदम बैक हो जाना है, वापस आपका जिस जगह पर FRP लगा हुआ था उस जगह पर आ जाना है और यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, बैक होते चलाना है आपको। उसके बाद स्टार्ट करना है और नेक्स्ट करना है, फिर आपको यहाँ पर इसे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके नेक्स्ट करना है। उसके बाद गेट योर फ़ोन यहाँ पर रेडी ये कहेगा, जो गेटिंग फ़ोन योर रेडी ऐसे कह रहा है यहाँ पर, और जस्ट सेकेंड पे ये अटक जाएगा। अब आपको करना क्या है, ये देखिए इस जगह पर अटक जाएगा, ये आगे नहीं जाने वाला, क्योंकि हम लोगों ने गूगल प्ले सर्विस है उसे डिसेबल करके रखा है इसके लिए, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, सिम कार्ड को बाहर निकालेंगे और फिर से इसे लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर वापस से आपको इमरजेंसी में क्लिक करना है, उसके बाद इमरजेंसी इंफॉर्मेशन में क्लिक करना है, फिर इसमें क्लिक करना है, उसके बाद अपना जो सिम का लॉक है वो आपको देना है, उसके बाद ऐड कॉन्टैक्ट, और फिर से आपको जो कॉन्टैक्ट है उसे लॉन्ग प्रेस करके रखना है, परमिशन में आ जाना है। उसके बाद फिर सर्च आपको करना है सेटिंग, जैसे आप गए थे सेम उसी तरीक़ा से आपको जाना है। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग आपको लिखना है, उसके बाद फिर से सेटिंग को ओपन करना है और फिर से आपको जो ऐप्स आपका जो मैनेजमेंट था इसमें आना है, ऐप सेटिंग में आना है, उसके बाद शो सिस्टम ऐप्स करना है और इसमें करके देखिए यहाँ पर डिसेबल ऐप जो आपने डिसेबल जिसे किया था उसे सिंपली एनेबल कर दीजिए। ये देखिए इसे भी मैं एनेबल कर देता हूँ, सॉरी ये ऑलरेडी, चलिए ठीक है, इसे मैं फिर से एनेबल कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, एकदम बैक आ जाना है। ये देखिए मैं बैक आ रहा हूँ, आराम से एकदम आना है और यहाँ पर भी कुछ नहीं करना, आराम से बैक आ जाना है सिर्फ। उसके बाद ये देखिए आपका FRP हो गया बाईपास, ठीक है। विदाउट पीसी हम लोगों ने इस तरीक़ा से किया जिसमें आपका टॉक बैक भी वर्क नहीं कर रहा है, माइक वाला जो ऑप्शन है जिससे हम लोग डिनाई परमिशन ये जो लाते थे ये वाला भी ऑप्शन वर्क नहीं कर रहा है। यानी हम लोगों ने इस तरीक़ा से इस डिवाइस को बाईपास किया सिम मेथड से। आप भी कर सकते हैं। सिम कार्ड बहुत ही ईजी है। बहुत सारे भाई का ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि भाई सिम को कैसे, क्योंकि बहुत सारा मुझे कमेंट आता रहता है, इसके लिए मैं कह रहा हूँ, जिन्हें पता है उनके लिए तो अच्छी बात है। खैर कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि बहुत सारे भाई को सिम कार्ड लॉक नहीं करना आता है, तो बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो पड़ा हुआ है, कोई बड़ा बात नहीं है सिम कार्ड को लॉक करना। ऐसा होता है, मुझे बहुत सारे भाई कमेंट करते रहते हैं तो इसके लिए मैं कह दिया हूँ। खैर सिम कार्ड को आपको लॉक करके आपका ये जो काम है वो परफेक्ट हंड्रेड परसेंट बाईपास आप कर लीजिएगा, वो भी विदाउट PC Android 11 जो मैं किया हूँ। अब आपको आपका जो डिवाइस है कंप्लीट सेटअप हो चुका है, अगर रीसेट करना है तो कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं है, ठीक है। खैर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching.